कि दोस्तों के से आप लोग मीद करते हैं कि आप सभी लोग खैरियस से होंगे दोस्तों आज की वीडियो में हम सौधिय अलब की कुछ बड़ी और इंपोर्टेट आ रही है वह आप तक पाउचाने वाले हैं आप लोगों से बुजारी से वीडियो को सूज लेकर आखर तक ज कि अगर आप और सॉवborg कि एंटेर्णाल या फ्राइट करना चाहते हैं तो आपको इंटेशनल फ्लाइट भूक करने पर पच्छास परसंट शूट दिया जाया जायगा मसलें दो जालते टिकट है तो आपको हजात याल का ही टिकट मिल जाएगा अगर हजात याल का टिकट है zombi produced का तो वो टिकट आपको 500 रियाल का मिल जाएगा था उड़े तो जो लोग भी शुक्टि पर जाने की प्लाइट पर प्लाइटות चूट मिलेगा. आपकी जानकरी के रिटातिये की हो सकता है हर डेड में आपको ये छूट न मिले. आपको चेक करते रहना होगा, किसी डेड में छूट आपको मिलती है तो इसी डेड में आपको सौधिय लैन्स की फ्लाइट बुक कर लेनी है और आप 50% फाइदा ले सकते हैं नि 50% आप छूट ले सकते हैं नि 50% आप छूट ले सकते हैं कि सौधी रप से तकरीबान 11,000 से ज़ादा पाकिस्तानियों को डिपोर्ट कर दिया गया है नि उनके देश से वापस बेद दिया गया है जेल के जलिए यह से बत पाकिस्तानी जो इलिगल तरीके से रह रहते हैं उनको गिरबतार किया गया और 11,000 से ज़्यादा लोगों को पिछले 5 साल के दुरान 4-5 साल के दुरान सौधी रप से डिपोर्ट किया गया है शिरिफ पाकिस्तानियों को और इतनी तादात कुछ इंडियन की भी होगी है ल स्कूल बस खड़ी हुई है अगर आप उसको ओवर्टेक करते हैं तुस पर 3,000 से लेकर 6,000 तक आपको जुरुआना किया जाएगा इसा कि आप सामने स्केम पर वीडियो क्लिफ या इमेज के मद्दम से देख सकते हैं कि वीडियो में आप देख सकते हैं कि स्कूल बस अगर खड़ी हुई है और अगर कोई सक्स अपनी गाड़ी से उसको ओवर्टेक कर देता है या आगे निकल जाता है तो उस पर उस बंदे को 3,000 रियार से लेकर 6,000 रियार तक जुरुआना किया जाएगा तुसलिए आपर कहा ये गहा है कि अगर स्कूल बस खड़ी है और स्कूल के बस खड़ी हुई है बच्चे उतर रहे हैं उस चुरत में उस बस को आप ओवर्टेक करते हैं तो आपको 3-6,000 रियार का जुरुआना पड़ सकता है कि स्कूल शुरू हो चुका है और स्कूल बस भी चलने लगे है तो इसलिए यहाँ पर सौधी ट्राफिक डिप पर जाते हैं और वापस नहीं आते हैं तो आपकी जानकारी के लिए उताते हैं कि अगर आप सौधी ट्राफिक पर जाते हैं और वापस नहीं आते हैं हैं तो आपका जब वीजा एक्सपार हो जाता है यानि जो आपका चुटी का वीजा है वो समप्त हो जाता है तो उसके बाद आप कभी भी नए वीजे लगवा कर सकते हैं फिर भी आपको कुछ वक्त इंतियार कर लेना है चुटी का वीजा समप्त हो जाने के बाद एक से द तिन सालों वो सुद्रब नहीं आ सकते थे लेकिन इस पबंदी को जो अज़ात ने फिराल फतम कर दिया है